चार जून को लोकसभा के परिणाम आने के बाद से कांग्रेस के उम्मीदवार और कद्दावर नेता कांतिलाल भूरिया लगातार खामोशी बरत रहे थे। उन्होंने कोई इंटरव्यू नहीं दिया, हमने भी उनसे संपर्क करने की कोशिश की थी। लेकिन आज दिल्ली में कांग्रेस की एक समीक्षा बैठक के लिए कांतिलाल भूरिया दिल्ली पहुँचे थे और दिल्ली में उन्होंने एक समाचार एजेंसी से बातचीत की। तो दैनिक भास्कर से बातचीत करते हुए उन्होंने अपनी हार की वजह बताकर चौंका दिया। उन्होंने कहा कि मध्य प्रदेश में 29 में से 29 सीटें कैसे हार सकते हैं। लोग उनसे कह रहे हैं कि उन्होंने तो कांग्रेस को वोट दिया था, लेकिन कांतिलाल भूरिया को वोट दिया गया वोट कहाँ चला गया। ऐसा बोलकर उन्होंने एक बार फिर से ईवीएम पर सवाल उठाए हैं और संदर्भ दिया है उन्होंने पूरे मध्य प्रदेश की 29 से 29 सीटों का। लेकिन इसके साथ कांतिलाल भूरिया एक चीज़ और बोल गए। उन्होंने कहा कि बड़े नेता अपने अपने क्षेत्रों में व्यस्त थे और उनके लिए प्रचार पर नहीं आ पाए, तो ये भी उनके लिए एक नुकसान की बात थी। अब ये चीज़ें अंतर्विरोध करने वाली हैं कि ईवीएम या फिर बड़े नेता। खैर, कांतिलाल भूरिया ने ये चीज़ कही है।
मध्य प्रदेश का जो परिणाम हुआ एक तरफा उनतीस की उनतीस सीट बीजेपी के खाते में गई तो ये शंका के घेरे में है। प्रदेश की जनता भी कह रही है कि हमने कांग्रेस को वोट दिया, ये कैसे हो गया? हमसे सवाल कर रहे हैं, पर हम क्या उसमें जवाब दें? अब वो मीटिंग में सब सारी समीक्षा होगी और कहाँ चूक हुई, कहाँ क्या है, वो सब स्थिति सामने आएगी। और मिलना चाहिए वो पर अपने अपने क्षेत्र में लगे रहे, आ ही नहीं पाए, अपने अपने उसमें जुगाड़ में रहे।
हालाँकि आपको बता दें कि राहुल गांधी ने कांतिलाल भूरिया के लिए एक बड़ी जनसभा की थी अलीराजपुर के जोबट में, और उसमें जीतू पटवारी, उमंग सिंघार भी आए थे। अब फिर बड़े नेता कौन बचे? दिग्विजय सिंह और कमलनाथ। और सभी जानते हैं कि कमलनाथ छिंदवाड़ा में पहले दौर का चुनाव होने के बाद शायद ही एक दो सीटों पर गए हों। उन्होंने पूरी तरीके से प्रचार अभियान से दूरी बना ली थी। दिग्विजय सिंह की हम बात करें तो दिग्विजय सिंह खुद राजगढ़ में चुनाव लड़ रहे थे, लेकिन अपने चुनाव से फ्री होने के बाद उन्होंने रतलाम के सैलाना में एक सभा की थी कांतिलाल भूरिया के पक्ष में, और उसका फायदा उनको हुआ। सैलाना एकमात्र ऐसी विधानसभा सीट थी जहां पर कांतिलाल भूरिया को 11,000 से अधिक वोटों से बढ़त मिली है। बाकी सारी सातों विधानसभा सीटों पर उनको पराजय का सामना करना पड़ा है। अब चर्चा ये भी है कांग्रेस के भीतर कि अब कांतिलाल भूरिया का सियासी भविष्य क्या होगा, क्योंकि चुनावी राजनीति की अगर हम बात करें तो उन्होंने खुद ये कह दिया था कि ये उनका अंतिम चुनाव है। एक बार फिर से सुन लीजिए नामांकन रैली के दौरान उनका ये बयान।
मुझे आशीर्वाद देके हमेशा जिताते रहे और ये मेरा आखिरी चुनाव है। फिर आप, आप लोगों के साथ हम लोग काम करेंगे, समाज सेवा भी करेंगे। ये कांतिलाल भूरिया आखिरी दम तक आपकी लड़ाई लड़ता रहेगा। मुझे आशीर्वाद देके हमेशा जिताते रहे और ये मेरा आखिरी चुनाव है।
फिर आप आप लोगों के साथ हम लोग काम करेंगे, समाज सेवा भी करेंगे। ये कांतिलाल भूरिया आखिरी दम तक आपकी लड़ाई लड़ता रहेगा।
तो आपने इस बयान को सुना और इस बयान को अगर सच माने तो कम से कम वो चुनावी राजनीति नहीं करेंगे। उनके बेटे डॉक्टर विक्रांत भूरिया सियासत कर सकते हैं इलेक्शन की, लेकिन संगठन में कांतिलाल भूरिया अभी भी सक्रिय होना चाहते हैं, बने रहना चाहते हैं, ऐसी उनकी मंशा है। तो देखिए, जीतू पटवारी ने इस्तीफे की आज पेशकश की है, वो स्वीकार होता है नहीं हो पा होता है। दिग्विजय सिंह कांतिलाल भूरिया के कट्टर समर्थक माने जाते हैं और अगर दिग्विजय सिंह की चलती है तो आने वाले दिनों में कांतिलाल भूरिया एक आदिवासी नेता हैं, बाईस फीसदी आदिवासी वोटर हैं, ये सोचकर कांग्रेस उनको संगठन में कोई पद दे सकती है, प्रदेश अध्यक्ष बनाए या फिर ऑल इंडिया कांग्रेस कमेटी में कोई जिम्मेदारी दे, इस पर कांग्रेस आलाकमान को सोचना है। लेकिन चर्चा है कि भूरिया लॉबिंग कर रहे हैं कि संगठन में उनको मौका दिया जाए, वो सक्रिय रहना चाहते हैं और सियासत में फ़िलहाल बने रहना चाहते हैं। अब कांतिलाल भूरिया के इस दावे पर आप क्या सोचते हैं और आप क्या सोचते हैं उनको कौन सी जिम्मेदारी अब कांग्रेस संगठन की ओर से मिलेगी? कमेंट बॉक्स आपके लिए, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन ज़रूर दबाएं।